ओम नमो भगवते रामकृष्णाय। सार्थक, परिपूर्ण जीवन के लिए महत्वपूर्ण सीख स्वामी जगदात्मानंद जी महाराज जी की महान पुस्तक जीने की कला से। अध्याय चार, जैसी करनी वैसी भरनी। इस विषय में सकारात्मक आध्यात्मिक मनोभाव के महत्व पर चर्चा की गई है। विषय है नया दृष्टिकोण। एक प्रसिद्ध अमेरिकी मनोवैज्ञानिक ने कहा था कि यदि हम जीवन के प्रति अपने दृष्टिकोण में परिवर्तन कर लें तो हमारा जीवन बदल जाएगा। परंतु दृष्टिकोण कैसे बदला जाए? यदि हम अपने चतुर्दिक व्याप्त चीजों के सच्चे स्वरूप का ज्ञान प्राप्त कर लें, अपने आसपास के लोगों और स्वयं अपने सच्चे स्वभाव को जान लें, तो ऐसा परिवर्तन हो सकता है। यद्यपि आज का विज्ञान हमें भौतिक जगत की सैकड़ों चीजों का ज्ञान प्रदान करता है, तथापि यह नहीं कहा जा सकता कि यह हमें जीवन के अभिप्राय व उद्देश्यों के बारे में बता सकता है। अल्बर्ट आइंस्टाइन के out of my later years यानी परवर्ती वर्षों के अनुभव ग्रंथ के इस कथन पर विचार कीजिए। विषयों का ज्ञान जीवन की कुछ जरूरतों की आपूर्ति करने के लिए हमें सशक्त उपकरण प्रदान करता है, परंतु जीवन का चरम सत्य और उसे पाने की व्याकुलता एक अन्य स्रोत से आती है। जीवन का क्या उद्देश्य है? सुख विलासिता के सारे साधन प्राप्त करना, सर्वोत्तम भोज्य एवं पेय पदार्थों का मजा लेना और बाल बच्चों का पोषण करना, मात्र ये ही क्या जीवन के उद्देश्य हैं? इससे अधिक क्या और कुछ नहीं है। मैं कौन हूं? मैं इस पृथ्वी पर क्यों हूं? यहां से मुझे कहाँ जाना है? क्या मृत्यु के बाद कुछ नहीं रह जाता? मेरे दुख कष्टों का क्या कारण है? क्या मेरे तथा अन्य मानवों के बीच कोई संबंध है? क्या मेरे तथा प्रकृति की विभिन्न शक्तियों के बीच कोई संबंध है? क्या ब्रह्मांड की नियामक शक्ति और मेरे बीच कोई संबंध है? संसार में दृश्यमान वैचित्र का क्या अभिप्राय है? यदि हमारा जीवन इन प्रश्नों के उत्तरों द्वारा निर्देशित नहीं होता तो हम नहीं कह सकते कि हमने जीवन का अर्थ व उद्देश्य समझ लिया है। यद्यपि एडगर कैसी के विचार पूर्णतः नवीन नहीं है, तथापि वे वैज्ञानिक विश्लेषण द्वारा जीवन पर नवीन प्रकाश डालते हैं। इस दृष्टिकोण को संक्षेप में इस प्रकार कहा जा सकता है। पहला, ब्रह्मांड की एक नियामक शक्ति है। दूसरा, प्रत्येक आत्मा दिव्य है। तीसरा, जीवन का एक विशेष अभिप्राय और उद्देश्य है। चौथा, मृत्यु जीवन का अंत नहीं है। पांचवा, समग्र मानव जीवन कर्म और पुनर्जन्म के नियमानुसार संचालित होता है। छठवां, पवित्र और निस्वार्थ प्रेम उस नियम का परिपूरक है। सातवां, मनुष्य अपनी इच्छाओं की पूर्ति कर सकता है। उसकी इच्छा और संकल्प उसके भाग्य का निर्माण करते हैं।
हमारे मन में हमारे भविष्य को रूपायित करने की क्षमता है। हमारे जीवन की समस्याओं के समाधान हमारे ही पास हैं। आठवां, ईश्वर और अपने बीच के सच्चे और शाश्वत संबंध को समझ लेना ही जीवन का चरम लक्ष्य है। नौवां, अपने जीवन के आदर्शों व उद्देश्यों को सूत्रबद्ध करो। दसवां, इन आदर्शों और उद्देश्यों की पूर्ति के लिए ईमानदारी के साथ प्रयास करना चाहिए। ग्यारहवां, हमें बुराई को छोड़कर उत्साही और क्रियाशील होना चाहिए। बारहवां, हमें धैर्य का पाठ पढ़ना चाहिए और अपने कर्मों का फल भगवान पर छोड़ देना चाहिए। तेरहवां, हमें किसी भी समस्या से जी चुराने की प्रवृत्ति छोड़ देनी चाहिए। हमें मन, वचन और कर्म से दूसरों के कल्याण में प्रयत्नशील रहना चाहिए। एडगर कैसी की उपरोक्त बातें हमें अपने जीवन के लिए सुस्पष्ट विचार तथा आदर्श प्रदान करती हैं। इससे उत्पन्न दार्शनिक दृष्टिकोण का आधार है सृष्टि तथा ईश्वर और मनुष्य के साथ उसके संबंध की सुव्यवस्थित अवधारणा। सृष्टि, ईश्वर, आत्मा और उनके बीच के संबंध की सुव्यवस्थित अवधारणा के द्वारा ही सर्वोत्तम रूप से चरित्र का गठन और रूपांतरण हो सकता है। ईश्वर की ब्रह्मांड की सर्जनात्मक शक्ति है, यह स्वीकार किया जा सकता है। चूंकि इसमें गहन अंतर्दृष्टि तथा एक सार्वभौमिक दृष्टिकोण के विकास के द्वारा समस्त विरोधाभासों का समाधान करके केवल प्रतीयमान जगत के स्थान पर परम सत्य को समझने का प्रयास किया जाता है, इसीलिए यह एक धार्मिक दृष्टिकोण है। इस कारण यह एक दार्शनिक दृष्टिकोण भी है, क्योंकि यह दैनंदिन जीवन की चुनौतियों का मुकाबला करने के लिए व्यवहारिक सूत्र प्रदान करता है, इसलिए हम इसे एक मनोवैज्ञानिक समाधान भी मान सकते हैं। एडगर कैसी के आलेखों में बारंबार एक ही ऐसी रहस्यमय शक्ति या सृजनात्मक शक्ति का उल्लेख आता है, जिसे ना साधारण बुद्धि द्वारा समझा जा सकता है और ना ही शब्दों द्वारा व्यक्त किया जा सकता है, पर पवित्र मन से उसकी अनुभूति की जा सकती है। रचनात्मक शक्ति और सृजनात्मक ऊर्जा शब्दों का प्रयोग वर्तमान वैज्ञानिक युग की सोच के अनुरूप है। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री राम कृष्ण अर्पणमस्तु।